तो दोस्तो आज मैं आपके साथ सेयर कर रहे हूँ राजस्थान की बहुत ही ज़्यदा फेमस और बहुत ही डिलीसियस पित्तोर की सबजी की रेस्पी इसे हम बहुत ही सिंपल और अलग तरीके से बनाएंगे जब कुछ नया और अलग सबजी खाने का मनो तो आप इस सबजी क बहुत आसानी से बना सकते हैं तो चलिए बनाना सुरू करते हैं तो सबसे पहले हम इसके लिए मसाला त्यार करेंगे तो मिक्सर जार में हम लेंगे एक चम्मच जीरा दो चम्मच हमने साबूत धन्या ली है इसकी जगा आप धन्या पाउडर भी ले सकते हैं आधा चम्मच को हमें बिना पानी डाले पीसना है देखिए इस तरह से थोड़ा दरदरा रखना है इस तरह से मसालों का फ्लेवर बहुत अचाता है सबजी में तो इनको हमने बॉल में निकाल ली है अब इसी जार में हम टमाटर पीस कर ले लेंगे बहुत छोटे साइज के टमाटर थे तो म में से हम 1,5 चमच मसाला इसके अंदर डालेंगे 1 चोथाई चमच हल्दी और आधा चुटा चमच नमक डाल देंगे अब हमने ये एक कप पाणी ली है तो पहले थोड़ा पानी डालेंगे और इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और देखिए पहले थोड़ा पानी डालकर फेटने से कुठलें बहुत जल्दी खत्म हो जाती है अब इसमें बचा हुआ पानी डालेंगे और एक चोथाई कप पानी हम और डालेंगे यानि आधे कप बेसन में हमें सवा कप पानी डालना है और इस तरह से हमने इसका एक पतला सा घोल तेयार कर लिया है अब हम इसे पका लगातार चलाते हुए गाढा होने तक पकाएंगे और देखिए गोल गाढा हो गया है हमें इसे बहुत देर तक नहीं पकाना है बहुत जादा गाढा हो जाएगा तो पितोर सॉफट नहीं बनता है पाँच मिनटी हमने इसे पकाया है अब गैस आफ कर देंगे और इसे जमाने के लिए प्लेट या थाली लेंगे इसके उपर हम ये मिस्टर डाल देंगे गरम गरम रहे तभी इसे डाल देजेगा नहीं तो ये बहुत जल्दी जम जाता है थाली को हमने उल्टा कर लिया है और इसके उपर थोड़ा सा ओयल लगा लिया है जिससे कि ये आसानी से निकल जाए अब पल्टे से ही हम इसे एक इंच की मुटाई में फैला लेंगे अब इसे हम ठंडा होनी के लिए रख देंगे अब ये जो घोल पैन में लगा है ना इसमें हम थोड़ा पानी डालेंगे और इसको अच्छे से छुड़ा लेंगे इसका इस्तमाल हम ग्रेवी में करेंगे इससे ग्रेवी गाड़ी तो होगी ही टेस्ट भी बढ़ जाएगा इनको हम बॉल में निकाल कर रख लेते हैं और सबजी के लिए ग्रेवी तयार कर लेते हैं तो कड़ाई में हम लेना है दो बड़े चमश सर्सो का तेल तेल को हम अच्छे से गरम करेंगे और धुआ निकलने पर गैस आफ कर देंगे अब इसमें दो चुटकी हिंग डालेंगे और इसी के साथ हम इसमें पिसे हुए मसाले डालेंगे अब गैस जलाकर इनको हम हलका भूल लेंगे एक मिनट भूनने के बाद हम इसमें टमाटर का पेश डाल देंगे अब टमाटर को भी 2-3 मिनट तक भूनेंगे जिससे की टमाटर का कच्चा फ्लेवर निकल जाए दो मिनट भूनने के बाद हम इसमें डाल रहे हैं एक छोटा चमच कास्मीरी लाल मिर्च पाउडर इससे कलर अच्छा आता है और आता चमच हमने हल्दी पाउडर डाला है इनको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब इसमें ये बेशन का घोल डाल देंगे जो हमने पैन से निकाल कर रखी थी इसको मिलाने के बाद हम इसमें डाल रहे हैं दही आधे कप दही में हमने आधे कप पानी डाल कर फेट ली है दही को हम थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और चलाते रहेंगे इस तरह से दही फटेगी नहीं और एकदम स्मूथ सी ग्रेवी बन कर त्यार होगी और इसे तब तक चलाना है जब तक कि इसमें उबाल ना आ जाए और आप देख सकते हैं मसालों से तेल अलग होने लगा है इसका मतलब मसाले हमारे अच्छे से पके हुए है अब हम इसमें ग्रेवी के लिए पानी डाल देंगे जितना गाढ़ा या पतला आप ग्रेवी पस कर लेंगे तो आप देख सकते हैं यह कितने सॉफ्ट बने है इन्हें आप ऐसे भी फ्राइ करके खाएंगे न तो यह बहुत टेश्ची लगते हैं तो देखे इनको हमने चोकोर सेप में काटा है आप चाहे तो इन्हें डैमंड सेप में या अपनी पसंद की सेप में काट सक और थोड़ा सा बारी कटवा हरा धनिया और बस अब हम इसमें ये बेशन के पितवर डाल देंगे ये राजस्थान की ट्रेडिशनल सबजी है इसे आप बाजरे की रोटी के साथ खाईए पूरी पराठे रोटी या चावल के साथ खाईए ये पितवर की सबजी पहुँट टेश्टी लगते हैं इनको हमने दो से तीन नियर तक कवर करके पका लिया है जिससे की तितवर में मसाले अच्छे से सेट हो जाए तो दोस्तों ये सबजी हमारे बनकर त्यार हो गई है आई होप आपको ये रेस्पी पसंद आई हो बहुत ही आसान तरीका है इक्तम सौप् करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भोलेगा फिर मिलते हैं एक नई रेस्पी के साथ धन्यबाद